अगली कंपनी जरा स्क्रीन पर लेकर के आते हैं और क्या शांदार मूव रहा है और इसमें बहुत सारे सवाल हमाई पास आये थे नाम थोड़ा सा मैं मिस कर रहा हूं लोगों के मजगाव टॉक आपको बताते हैं कि 22 अक्टूबर को कंपनी की होनी है बोर्ट बैठक और बोर रखी गई आनि 30 अक्टूबर तक अगर आप शेर धारक बने हुए हैं मजगाव टॉक के तो फिर आपके खाते में डिविडेंट की रकम भी आएगी इस सरकारी कंपनी में सरकार की हिस्सेदारी 84.83 फीसद है और पिछले कुछ दिनों में यहां पर अच्छे मूव आते हु पर काफी फसी हुई है यह जो रिकवरी है क्या एक्जिट का मौका है यहां पर आपको लग रहा है कि आवरेजिंग का मौक यहां पर एवरेजिंग की जा सकती है फ्रेश इंट्री के लिए किसी को अगर राय देनी हो तो आप क्या देंगी और इसके साथी साथ बाकी जो है एक सेलिंग देखे थी मुझे लगता वो त्रम्टी वी नज़र आ रही है और मजगाउं डॉप की बात करें तो यह बाइं का कैंजिजे की बन चुका है लेकिन एक ही चीज है रिजल्स वाहित तारिक को है जैसा आपने बताया तो उससे पहले अगर हम बाइं करते तो है कि बना हुआ है और इसमें जो टागिट अब देखने को मिलेंगे के बात करें तो मेरे शाब से यह बहुत अभी भी खरीदने का अच्छा कैंडिडे बना हुआ है और टागिट इसमें मैं अब जो लेके चल रही हूं 4800-4900 के इनिशन लेके चल रहे हूँ तो 4575 के चल रहा है वहां पर भी बाइंट की जाए सकती है इसी सेक्टर की जो बाखी जो कंपनिया है जिसमें हम देख रहे हैं जी आर्एसी सामिल है ् वो कैसे लग रहे है और शिपिंग कॉपरिशन हलांकि वहां पर अब हम देख रहे है कि सवा परसंटके आसपास की गिरावट है शिपिंग कॉपरिशन की अगर हम बात करें आप लेकिन कैसे देख रही है जी आरेसी को और शिपिंग कॉपरेशन को जी आरेसी में सबातीन परसंट की तेजी है देखे जी आरेसी भी अच्छा लग रहा है इन पर चार्ट पे इसने भी मजबूत पोजिशन यहां पर बनाई भी है मजबाव डॉक तर्स के बात करें जी आरेसी की तो वह भी अच्छा लग रहा है दुसरी तरह अपनी शिपिंग कोर्परेशन की बात की शिपिंग कोर्परेशन अभी भी चार्ट के मस्बूत नहीं है तो तीनों में से सबसे पहले दो चार्ज जो अच्छे हैं वो मस्गाउं टॉप और जी रसी के हैं अब अगर हम शेपिंग कोरपरेशन को तो क्योंकि हमने निकाल लिये दिया है अब अगर हम जी रसी के बात करें तो गार्डन डीच में मेरे हिसाब से खरीदारी की जा सकती है 1794 के आसपास चल रहा है 1780 के जोन में बाइंग कर लिजे और इसमें स्टॉप लोस लगा लिजे तक्रीबन 1500 का और टागेट इसमें जो हमको देखने को मिलेगा वो लॉंग टर्म के है 1995-2050 लिकिन फिर मैं रिपीट करती हूँ लॉंग टर्म के ये टागेट से रही है लॉंग टर्म के टागेट है जी आरसी मजगाव डॉक दोनों ही अब बाइंग केटेगरी में आते हुए दिखाई दे रहे हैं बहुत दिनों तक लदूरी बना ली बहुत लोगों ने लॉस से लिया लेगिन अब थोड़े धीरे करके ये दुबारा जो है रडार पे आते ह हुए शेर दिखाई दे रहे हैं और एक बार अगर यहां पर लिक्विटी आने लगी तो फिर से मोमेंटम बनता हुआ दिखाई देगा